तो इस वाले सवाल को देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले क्वेश्चन को तुम देखोगे कि एक कॉयल है, क्या कहा जा रहा है, एक कॉयल है, ध्यान से पढ़ो, जिसका कॉयल का रेजिस्टेंस दिया हुआ है ten ohm, is a current flowing develop by charge flux through the function of time, magnitude of the change in flux through the coil, change in flux, ये वाली चीज़ मुझे निकालनी है। तो अगर मैं चेंज इन फ्लक्स यहाँ से कैलकुलेट करता हूँ तो चेंज इन फ्लक्स, अ, अगर कोई एक in a coil of introduce current, अगर कोई कॉयल है, यहाँ से तुम देख रहे हो कोई कॉयल है जिसके पास कुछ रेजिस्टेंस है, समझे, कॉयल है तो इसके पास कुछ रेजिस्टेंस है, क्योंकि वो जो भी कॉयल होता है प्योर नहीं होता, तो there must have some resistance. तो introduce E M is equal to minus d phi over d T, ठीक है ना। यहाँ से करंट और, आ, टाइम का ग्राफ है, इससे मुझे चेंज इन फ्लक्स निकालना है। तो अगर मैं मॉड ले लेता हूँ, मैग्नीट्यूड ले लेता हूँ, तो सबसे पहले मैं करंट निकालूँ तो ई एम एफ दोनों साइड कॉयल के रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दूँ, और यहाँ से वन अपॉन आर और यहाँ से d phi over d T मैं मैग्नीट्यूड ले लेता हूँ यहाँ से, तो ये अपना करंट बनेगा और यहाँ से डी टी इधर बनेगी और यहाँ से जो है आ, आ, flux d phi over R यहाँ से बनेगा, ठीक है। तो यहाँ से डी फाई जो चेंज इन फ्लक्स है वो आई आर और यहाँ से डी टी, तो ये काम करते हैं, इसको मैं आई डी टी लिख सकता हूँ और आर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो I D T is the nothing but it is the area small element. I D T मतलब आई और करंट और वोल्ट, करंट और टाइम में अगर ग्राफ बनाए तो I D T is the, this is the I और this is the D T, small area, small area, small area that is I D T. तो आई डी टी अगर स्मॉल एरिया है दैट इज, ये स्मॉल एरिया, तो डी फाई इधर बच गया और आई डी टी इधर बच गया और ये आया आर। तो अगर मुझे मैं दोनों साइड इंटीग्रेट कर दूं, इधर मैं इंटीग्रेट कर दूं तो ये जो है इधर आ जाएगा change in flux phi two minus phi one change in flux और रेजिस्टेंस, और this is the integration of I D T मतलब area, total area of the curve under current time graph. तो change in flux delta phi is equal to आ जाएगा R multiplied by area under curve, area under curve, Area under curve of I और टी का ग्राफ, आई टी ग्राफ का जो एरिया अंडर कर्व आएगा वो आ जाएगा। तो यहाँ से रेजिस्टेंस आर और एरिया, इस ट्रायंगल का एरिया, ये वाला एरिया निकाल लो। This area is one by two base multiplied by height, base point one और हाइट फोर। तो यहाँ से जो रेजिस्टेंस है वो टेन और पॉइंट वन और ये फोर डिवाइडेड बाई टू, तो ये पॉइंट इसको ख़त्म कर दिया, दैट इज टू। तो चेंज इन फ्लक्स यहाँ से जो आ जाएगा वो आ जाएगा टू, दैट इज यहाँ से बी ऑप्शन सही हो जाता है। Thank you.